सो हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त, आपका टीचर सीए डॉक्टर amit khandal. दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ज्यादा हटकर है, लेकिन it is a common problem for all of us, overthinking. दोस्तों बार बार सोचने की आदत। दोस्तों ये जो बार बार सोचने की आदत है ये हमें बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाती है। फिर वो चाहे हमारी पर्सनल लाइफ हो, चाहे हमारी प्रोफेशनल लाइफ हो, या अगर हम एक स्टूडेंट हैं और हमें कुछ एग्जाम को पास करना है तो वहां पर भी ये प्रॉब्लम हमें बहुत ज्यादा परेशान करती है। तो दिल थाम कर बैठिएगा दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको उस प्रॉब्लम के बारे में भी बताऊंगा और उस प्रॉब्लम से निकलने का तरीका भी बताऊंगा, क्योंकि मैं बहुत सारे वीडियो देख चुका हूं जहां पर overthinking के बारे में बात की गई है, लेकिन प्रैक्टिकल सॉल्यूशन किसी ने नहीं बताया। इसके लिए मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी, बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत सारे कंटेंट को रीड करने के बाद दोस्तों ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं। तो Unacademy पर दोस्तों लर्निंग ऐप आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा और मेरा कोड है CA Amit, इसको यूज करें जब भी आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना हो। अभी बम्पर ऑफर्स चल रहे हैं दोस्तों, बम्पर ऑफर्स। तो दोस्तों overthinking क्या है? चैटर ऑफ माइंड, विचार, थिंकिंग, बहुत सारे बहुत सारे थॉट्स दोस्तों हमारे दिमाग में आते हैं और हम इस overthinking की प्रॉब्लम से बहुत ज्यादा जूझ रहे होते हैं। दोस्तों सोचना भगवान का एक आशीर्वाद है। ये जो सोचने की आदत है ना, ये जो सोचने का एक क्वालिटी हमको दिया है, इसीलिए हम मनुष्य हैं, हम इंसान हैं। दोस्तों जानवर को ये क्वालिटी इतना कंटेंट में नहीं मिला हुआ, तो overthinking हम लोगों के लिए एक बहुत बड़ा अभिशाप बन जाता है। दोस्तों मैं इस वीडियो को क्यों बना रहा हूं, इस टॉपिक के पीछे रीजन क्या है? Large number of people are affected by this. बहुत सारे लोग दोस्तों इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं और अनफॉर्चुनेटली दोस्तों मैं बहुत सारे वीडियो देख चुका हूं, लेकिन जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है वो मिसलीडिंग है, विदाउट बेस मुझे लगती है। मेरी ओपिनियन को अगर आप जानना चाहते हो तो दोस्तों overthinking एक हैबिट है, एक आदत है दोस्तों, ये एक प्रकार का एडिक्शन है, एडिक्शन। जो लोग overthinking के अंदर डूबे हुए होते हैं वो इस आदत से निकल नहीं पाते और वो अपने आप को इससे बुरी तरीके से फंस जाते हैं। ये दलदल है दोस्तों, ये दलदल है। ये सारी बातें इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों कि मैं भी जब एक बार पढ़ाई कर रहा था एज अ स्टूडेंट लाइफ में, मुझे भी ये प्रॉब्लम हुई थी और मैंने उससे कैसे छुटकारा पाया था, ये सारी बातें आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा।
दोस्तों, जो लोग overthinking करते हैं ना, वो अननेसेसरी रिग्रेट्स करते हैं। जैसे पास्ट में मेरे से कोई गलती हुई दोस्तों, वो गलती बहुत बड़ी हो सकती है, जिसे मैं हो सकता है आप लोगों के साथ शेयर भी ना कर पाऊं। आप लोगों के साथ भी ऐसी बहुत बड़ी बड़ी गलतियां हो सकती है कि आप किसी से शेयर भी ना कर पाओ, आपको कहने में भी बहुत ज्यादा शर्म आती हो, लेकिन आप अंदर ही अंदर दोस्तों रिग्रेट करते हो, आप अननेसेसरी रिग्रेट करते हो, आप बहुत सारी मन में परिकल्पनाएं सोचते हो, काश ऐसा होता तो ऐसा हो जाता, अब ऐसा होगा तो मैं ऐसा कर दूंगा, अब वैसा होगा तो मैं वैसे कर दूंगा। बहुत सारे लोग तो आपस में मन में बड़बड़ाते हैं दोस्तों, बड़बड़ाना समझते हो, अपने आप से बहुत ज्यादा बातें करते हैं। तो दोस्तों ये अननेसेसरी जो आप रिग्रेट्स करते हो ना, ये कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर देता है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम। दोस्तों ओवर प्लानिंग और ओवर एनालिसिस बहुत ज्यादा खराब भी हो सकता है। हम लोग वीडियोस बनाते हैं, मैं बहुत बार आप लोगों को कहता हूं कि पहले से प्लानिंग करो, एनालिसिस करो, लेकिन दोस्तों जब आप ओवर प्लानिंग करते हो, जब आप लोग ओवर एनालिसिस करते हो, तो इससे आपको बहुत बड़ा नुकसान होता है। कई लोग तो इस तरीके से प्लानिंग करते हैं कि अगर उसने मेरे से लड़ाई की तो मैं उसके इस तरीके से लात मारूंगा, मैं उसको इस तरीके से फाइट करूंगा, और एक थॉट से आप मल्टीपल थॉट्स की एक सीरीज अपने माइंड में बना लेते हो। और दोस्तों आपको पता भी नहीं चलता कि ये थॉट स्टार्ट कहां से हुआ था। एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ऐसे कड़ी अंदर माइंड के अंदर आपके जुड़ती चली जाती है और आप इन चीजों से बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हो। आपका बहुत सारा टाइम यहां पर दोस्तों वेस्ट हो जाता है। तो डायरेक्शन लेस और डायमेंशनल लेस होना रॉन्ग है दोस्तों। मैंने फिर से एक बात बोलता हूं, डायरेक्शन लेस और डायमेंशनल लेस अगर आप हो तो आप बहुत बड़ी गलती में हो। अगर आप overthinking से बचना चाहते हो, अच्छा आप इससे बचना क्यों चाहते हो? Because ये प्रॉब्लम आपको नुकसान पहुंचा रही है, ये आपको फायदा नहीं दे रही। अगर ये प्रॉब्लम आपको बेनिफिट पहुंचा रही होती तो क्या आप इससे बचना चाहते? नहीं, कभी नहीं। दोस्तों ये हम सबके लिए ब्लेसिंग्स है कि हमको थिंकिंग करने का पावर है, हम बहुत ज्यादा थिंक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना, अति किसी भी चीज की बुरी होती है। तो अगर आप ज्यादा प्लानिंग करोगे, आप ज्यादा सोचोगे, तो आप अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे, कुछ नहीं। मैं एक बुक पढ़ रहा था और मैंने उसमें देखा कि एक ऑथर ने लिखा, मुझे वो डेफिनेशन बहुत गलत लगी overthinking की, मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा। उसमें ये लिखा था कि अगर मान लो रोड पर बहुत सारे लोग हैं और वो रोड को क्रॉसिंग कर रहे हैं, तो जो ज्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं वो ओवर थिंकर होते हैं। वो क्या करते हैं भाई, वो ज्यादा पढ़े लिखे हैं तो वो लेफ्ट साइड में देखते हैं, राइट साइड में देखते हैं और बहुत स्लो तरीके से रोड को पार करते हैं, तो वो ओवर थिंकर है।
जो कम पढ़े लिखे होते हैं उनको कभी सिखाया नहीं जाता है कि रोड कैसे क्रॉस की जाती है, और वो बिना सोचे समझे सीधे चल जाते हैं। तो उनका कहना था कि जो ज्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं उनमें overthinking प्रॉब्लम होती है। बताओ कितनी बकवास बात है यार, अगर रोड पे नहीं देखोगे तो कोई भी उड़ा देगा, आपको पता भी नहीं लगेगा कि आप कहां पर थे। तो ये कोई overthinking का डेफिनेशन है बताओ कि ज्यादा पढ़े लिखे लोग ओवर थिंकर ज्यादा होते हैं? हाँ, उनके पास नॉलेज है, वो उसको थिंक करते हैं, ठीक है, और कम पढ़े लिखे लोग ओवर थिंकर नहीं होते। ये बिल्कुल गलत डेफिनेशन है दोस्तों, ये मिसलीडिंग डेफिनेशन है। सर आप तो ये बताओ इस प्रॉब्लम को हम दूर कैसे करें, क्योंकि सर हम इन प्रॉब्लम्स से बहुत ज्यादा जूझ रहे हैं। देखो मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं, अगर आपको कोई ये कहता है ना अपने दिमाग से आप थॉट्स को निकाल दो, आप माइंडलेसनेस हो जाओ, ये एक बहुत बड़ा मिथ है। माइंडलेसनेस होना या थॉटलेस होना एक बहुत बड़ा मिथ है दोस्तों। We can not stop thinking, हम सोचना नहीं छोड़ सकते। हम एक ही दिन सोचना छोड़ सकते हैं, जिस दिन हम इस दुनिया से चले जाएंगे, जिस दिन हमारा माइंड शांत हो जाएगा, उस दिन हम सोचना छोड़ देंगे दोस्तों। और कभी आप लोग ट्राई भी मत करना, आप ये कभी मत सोचना कि मेरे दिमाग में विचार ना आए, विचार आएंगे दोस्तों। हमारा माइंड, हमारा मस्तिष्क ऐसा ही बना है कि विचार आएंगे। तो सर फिर हम क्या करें? थॉट्स तो बार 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 हमारे माइंड में आते हैं, हम क्या करें दोस्तों? इन थॉट्स से लड़ना छोड़ दो। अगर आप इन थॉट्स से लड़ने की कोशिश करोगे तो ये आपके ऊपर बहुत ज्यादा हावी हो जाएंगे, ठीक है। आप केवल अपने प्रेजेंट पर फोकस करो। आपके दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आते हैं जाते हैं। दोस्तों मैं आपको समझाता हूं, देखो अगर आप केवल प्लानिंग करोगे, प्लानिंग करोगे, प्लानिंग करोगे तो आपको बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी। आपको क्या करना है दोस्तों, जब आप रोड क्रॉस करते हो, मुझे एक बात बताओ, बहुत सारी गाड़ी आती है, बहुत सारी गाड़ी जाती है, बहुत सारे लोग आपको दिखते हैं, बहुत सारी चीजें होती है, तो क्या आप कभी एनालिसिस करते हो? क्या आप ये सोचते हो कि कौन अच्छा है कौन बुरा है? वैसे ही my dear friends, हमारे माइंड में थॉट्स का आना और जाना लगा रहता है। तो आप ये समझो कि ये जो थॉट्स हमारे माइंड में आ रहे और जा रहे हैं, ये सड़क पर चलने वाली वो गाड़ियां हैं जिन्हें हमको इग्नोर करना है। हमें इन पर फोकस नहीं करना, हमें इनको इग्नोर करना है। आ रहा है आने दो, जा रहा है जाने दो, इनसे लड़ो मत। ये मत सोचो कि ये हमारे दिमाग में ना आए, बस आप इनको इग्नोर करना सीखो। आप इनको इग्नोर करो, अपने प्रेजेंट में जियो, ठीक है। आप अगर प्लानिंग ही करते रहोगे दोस्तों, अगर आप बहुत ज्यादा सोचोगे, मैं ऐसे बहुत सारे लोगों से मिलता हूं जो मेरे से बार बार कहते हैं कि मैं बिजनेस करना चाहता हूं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, सर आप किसी से मिलवा दो, सर मुझे एक ऐप बनवानी है, सर मैं ऑनलाइन का बिजनेस शुरू करना चाहता हूं। पिछले 5 साल से दोस्तों मैं ये सोच रहा हूं, मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है।
और वो केवल सोचते ही रह जाते हैं। आप प्लानिंग करते ही रह जाओगे। मेरा कहने का मतलब ये दोस्तों, प्लानिंग करना बुरा नहीं है। एक बहुत ब्यूटीफुल कोट है, a goal without a plan is just a wish. A goal without a plan is just a wish. तो अगर आप बिना गोल के चल रहे हो तो वो केवल आपकी एक विश बनकर रह जाएगी। तो गोल बनाओ, प्लानिंग करो, लेकिन बहुत ज्यादा सोचना बंद करो, ठीक है। तो ये बात आप हमेशा अपने दिमाग में रखो कि हम प्लानिंग एक लेवल तक करेंगे, अगर हम उससे ज्यादा प्लानिंग करने लग जाएंगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता, हमें उसे एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। मुझे रतन टाटा का एक कोट याद आता है, वो कहते हैं कि मैं सही निर्णय नहीं लेता, मैं सही निर्णय, गुड डिसीजन नहीं लेता, मैं जो डिसीजन लेता हूं, मैं जो निर्णय लेता हूं उसको सही बनाता हूं। ये रतन टाटा ने कहा। दोस्तों ये कोट मुझे उनका बहुत अच्छा लगता है। सर हम इन overthinking की प्रॉब्लम को दूर कैसे करें? दोस्तों आपको मेडिटेशन स्टार्ट कर देना चाहिए। मैंने बहुत सारी बुक्स में पढ़ा, it is scientifically proved कि जब आप मेडिटेशन करते हो तो आपका जो मस्तिष्क, आपका जो माइंड है वो स्ट्रांग बनता जाता है, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि आप आधा घंटा करो, एक घंटा करो, आप 5 मिनट से शुरू करो, 10 मिनट से शुरू करो, जितना आपका फोकस बनता है उतना शुरू करो। मेडिटेशन के भी बहुत सारे वेज होते हैं, आपको यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। एक छोटी सी शुरुआत करो दोस्तों, एक स्मॉल स्टार्ट करो, ठीक है। तो मेडिटेशन आपकी overthinking की प्रॉब्लम को काफी हद तक दूर करेगी, कोशिश करके देखिए। दूसरा जो मैं आप लोगों को यहां पर सजेशन सॉल्यूशन बताऊंगा वो है don't fight with the thoughts. दोस्तों अपने विचारों के साथ कभी ना लड़ें। Let them come and go, let them come and go. When you are on the road, तो मैंने अभी अभी बोला था कि आप ऑब्जर्व करते हो कौन अच्छा है कौन बुरा है। जो अच्छा लगता है यार उसको एंजॉय करो, उसको चिल करो। जो बुरा लगता है उसको इग्नोर करो। जो बुरा लगता है भाई उसको इग्नोर करो, उसको मत देखो, वो आपके सामने आएगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि ये मेरे सामने ही क्यों आया, इसने मुझे गाली क्यों बकी, कई बार हम रोड पर जाते हैं कोई हमें गाली बक देता है, हम पूरा दिन उसके पीछे खराब कर देते हैं कि उसने मेरे को गाली कैसे बकी। अरे वो बककर चला गया यार, अब तुम्हारे सोचने से तो गाली वापस हट नहीं जाएगी, है ना। तो अपना माइंड क्यों खराब करो भाई, अपना दिमाग क्यों खराब करो। मुझे एक बात बताओ, जब पागल आपको गाली बकता है तो क्या आप ध्यान देते हो? नहीं। क्यों? क्योंकि वो पागल है। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको कुछ बोलेंगे, आप उसके पीछे अपना पूरा टाइम खराब करोगे। ऐसे मानो ना यार पागल है, इग्नोर it, उसको इग्नोर करो, राइट।
तीसरी इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, मैं एक बार सदगुरु का एक वीडियो देख रहा था, उन्होंने मेंटल डायरिया वर्ड दिया। This is very good word. जैसे दोस्तों आपको डायरिया कब होता है? जब आप कोई जंक फूड ज्यादा खा लेते हो, सड़ा गला बासा खाना खा लेते हो। ऐसे दोस्तों आपका जो मस्तिष्क है, आपका जो मेंटल हेल्थ है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका मेंटल फूड कैसा होना चाहिए, आप जैसा देखते हो, आप जैसा खाते हो, जैसा आप सुनते हो, वैसे ही आपका दिमाग, आपका मस्तिष्क सोचता है और आपके माइंड्स में थॉट्स भी वैसे ही बनते हैं। ठीक है, तो आप अपने मेंटल फूड को पॉजिटिव बनाओ, आप अच्छी चीजें देखो, अच्छी चीजें सुनो। दोस्तों आप लोग मेरा वीडियो देख रहे होंगे, इस एज में हमें कई बार, और not only in this age, आगे जब आप बड़े भी हो जाते हो तो दिमाग में बहुत सारी चीजें आती हैं। ठीक है, अब आप कहते हो जी मेरा मन करता है, उस समय मेरा माइंड बहुत हावी हो जाता है, क्योंकि आप शुरुआत कर देते हो, आप उस चीज को देखना शुरू कर देते हो। तो ऐसी चीजों को जितना दूर करोगे, मैं कहता हूं एक दिन में नहीं होगा, लेकिन आप कोशिश करो, छोटी सी शुरुआत करो कि मैं आज 5 घंटे मोबाइल नहीं देखूंगा, आज मैं 6 घंटे फेसबुक नहीं चलाऊंगा, आज मैं 10 घंटे इंस्टा का पेज नहीं देखूंगा। दोस्तों वो जो 4 घंटा, 5 घंटा, 10 घंटे का आपने एक प्रतिज्ञा की और आपने अगर उसको फॉलो किया, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। फिर आप 2 दिन भी नहीं देखोगे, फिर आप 5 दिन भी नहीं देखोगे, फिर आप 10 दिन भी नहीं देखोगे। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं बोल दूं मोबाइल छोड़ दो और आपने आज से मोबाइल देखना बंद कर दिया, ऐसा कभी नहीं होता। छोटी छोटी शुरुआत करो दोस्तों, छोटी छोटी। Be kind to yourself and other. दोस्तों अपने आप को माफ करना सीखे और दूसरों को भी माफ करना सीखे। खुद को माफ करो, जो बीत गया वो बीत गया। क्यों बार बार रिग्रेट करते हो कि मैंने ऐसा कर दिया था, मैंने इतनी बड़ी गलती कर दी थी। अरे यार छोड़ो ना उसको, और फ्यूचर के बारे में ज्यादा मत सोचो क्योंकि वो आपके हैंड में नहीं है दोस्तों। आप अपने प्रेजेंट में जियो, डर से मत डरो दोस्तों, उससे आगे बढ़ो, रिस्क लो, आगे बढ़ो। Do very very small things, छोटी छोटी चीजें करो, because जब आप छोटी छोटी चीजें करते हो it increase your confidence. जब आप छोटा सा, आज आपने छोटा सा 2 पेज याद करने का टारगेट किया, आपने 2 पेज याद किया, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। फिर आप 5 पेज याद करोगे, फिर आप 10 पेज याद करोगे, फिर आप पूरी बुक याद करोगे और फिर आपका पूरा कोर्स आपको याद हो जाएगा। छोटी छोटी चीजों से शुरुआत करें दोस्तों। अगर पढ़ाई में मन नहीं लगता है, छोटे छोटे टारगेट्स बनाइए और उनको अचीव करके देखिए, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज्यादा बढ़ेगा। और ये सारी चीजें दोस्तों मैंने खुद अपने ऊपर प्रैक्टिकली अप्लाई करी है। सबसे लास्ट और सबसे एंड में एक ही बात बोलूंगा, अवॉइड सेल्फ टॉक। जो लोग बहुत ज्यादा सोचते हैं, जिनको overthinking की प्रॉब्लम होती है, वो मौका ढूंढते हैं दोस्तों कि कब मैं अकेला बैठूं और अपने आप से बात करूं।
जब भी नेगेटिव सेल्फ टॉक, अगर आप खुद से खुद को अकेला करना छोड़ दें, अपने काम में व्यस्त हो जाएं, अपनी स्टडीज में बिजी हो जाएं, अपने आप से बात करना बंद कर दें, this is the only solution. क्योंकि जब भी आप खाली बैठोगे ना, ये विचार आप पर हावी होंगे। हाँ, एक समय के बाद जब आप overthinking से निजात पालोगे तो फिर आपको इतना ज्यादा नहीं आएगा, लेकिन शुरुआती दिनों में ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है। इसलिए अपने आप को सेल्फ रहने से बचें, अपने घर वालों के साथ बात करें, उनके साथ समय बिताएं, अपनी पढ़ाई पर फोकस करें, अपने काम पर फोकस करें। दोस्तों, जो भी काम आप करते हो उस पर फोकस करें। तो लास्ट में इस पूरे वीडियो को मैं सम अप करना चाहूंगा। सबसे पहले stop fighting with your thoughts, अपने थॉट्स के साथ फाइटिंग करना बंद करो, डेली मेडिटेशन करो, इससे आपका फोकस बढ़ेगा दोस्तों, इससे आपका फोकस इंक्रीज होगा। अपने आप को भी माफ करो और दूसरे लोगों को भी माफ करना सीखो, ठीक है। अपने मेंटल फूड पर ध्यान दो, आप क्या देखते हो, आप क्या सुनते हो, आप क्या खाते हो, इस पर ध्यान दो। और सबसे लास्ट है भाई साहब, सेल्फ टॉक, अपने आप से बात करना बंद करो, क्योंकि जब आपके साथ ये प्रॉब्लम होगी दोस्तों तो आप अपने आप से बहुत ज्यादा बातें करोगे और ये प्रॉब्लम आपकी इस प्रॉब्लम को बहुत बड़ा बढ़ा देगी, राइट। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत मदद करेगा, हेल्प करेगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ताकि उन लोगों को भी इस तरह की प्रॉब्लम से निजात मिले। और अगर चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन शेयर कर दें, ताकि मैं इस तरह के बहुत सारे वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता रहूं। और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि आप इस प्रॉब्लम से किस समय से जूझ रहे हैं, कितना जूझ रहे हैं और ये वीडियो आपको कितनी हेल्प कर रहा है, और आप आगे आने वाले समय पे ऑन किन टॉपिक्स पर वीडियो चाहते हो। मैं कोशिश करूंगा दोस्तों आप लोगों के कमेंट्स को पढ़कर आप लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकूं। और जब भी Unacademy पर कोई सब्सक्रिप्शन लेना हो, Unacademy का कोई सा भी कोर्स हो, इस कोड का इस्तेमाल करना ना भूलें, CA Amit, और इससे आपको 10% का फ्लैट ऑफ भी मिलेगा। और दोस्तों आप मेरे साथ कनेक्ट भी हो जाओगे और हम इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने में एक दूसरे की मदद करेंगे। Thank you so much for watching. और लास्ट में एक ही बात बोलूंगा, जोश दिल में जगाते चलो और जीत के गीत गाते चलो। Thank you so much.